बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel cooking with Malika. उम्मीद है कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो वीवर्स, आज हम हाजिर हैं एक बहुत ही हेल्दी किस्म की और बहुत ही मज़ेदार किस्म की डाइट लेकर आपकी खिदमत में। आज हम बहुत मज़ेदार किस्म का daliya बनाने जा रहे हैं। Daliya मीठा भी बनाया जा सकता है और नमकीन भी, और दोनों तरह से ही daliya बहुत जायकादार भी होता है और बहुत ज़्यादा लजीज मज़ेदार होने के साथ साथ हेल्दी भी है। तो वीवर्स, आज हम meetha daliya बनाएंगे। कुछ फ़ायदे आपसे शेयर करते चलूँ। ये daliya जो है ना, अगर हम रोज़ाना खाएं तो वज़न को कम करने में बहुत ज़्यादा मदद देता है, क्योंकि इसके अंदर फ़ाइबर की मिकदार मौजूद होती है जो कोलेस्ट्रॉल को कम करने में अहम किरदार अदा करती है। कार्बोहाइड्रेट की मिकदार भी बहुत ज़्यादा इसमें पाई जाती है। Vitamin B one, vitamin B two की भी वाफर मिकदार होने की वजह से तवानाई से भरपूर ये ग़िज़ा है। इंशाल्लाह आपको ये रेसिपी बेहद पसंद आएगी। कैल्शियम और मैग्नीशियम की मौजूदगी की वजह से हड्डियों की भी मजबूती होती है इस daliya के खाने की वजह से। इसीलिए पहले दौर में हमारे जो बुज़ुर्ग होते थे ना, daliya को नाश्ता में ज़रूर इस्तेमाल किया करते थे। रोज़ाना इस्तेमाल करेंगे इंशाल्लाह तो कैंसर जैसे जो मूज़ी मर्ज़ है उससे भी शिफा मिलेगी इंशाल्लाह। तो चलिए बस हम देख लेते हैं कि हमने ये मज़ेदार किस्म का meetha daliya कैसे रेडी किया। 300 ग्राम मैंने ले लिया है daliya. Daliya को आपने पहले चुन लेना है, साफ़ कर लेना है, क्योंकि इसके अंदर कंकर मौजूद होते हैं और कुछ ज़रात भी होते हैं। कोई अच्छे से अच्छा भी आप daliya ले लेंगे ना अच्छे ब्रांड का, तो भी उसके अंदर कुछ ना कुछ मौजूद होता है, इसलिए उसको साफ़ करना बेहद ज़रूरी है। तो इससे कंकर वगैरह तो हमने निकाल लिए हैं। अब इसको दूसरा स्टेप क्या करना है, हमने धो लेना है। जी हाँ वीवर, daliya को धोकर हमेशा इस्तेमाल किया करें, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा मट्टी, बहुत ज़्यादा डस्ट मौजूद होती है। अगर आप धोए बगैर यूज़ करेंगे ना तो खाने में भी किरक आएगी और ज़ाहिर है हमारी सेहत के लिए भी अच्छा नहीं है कि ये मट्टी और डस्ट जब अंदर जाए तो बहुत ही ज़्यादा हमारी सेहत को नुकसान पहुंचा सकता है। तो ये देखिए, बस एक दफ़ा मैंने पानी इसके अंदर शामिल किया है और इस पानी को निकाल के भी आपको दिखा देती हूँ ये किस हद तक गदला हो चुका हुआ है। तो ये देखिए कितने ज़रात थे जो इसके अंदर से निकल चुके हैं। तो बस इसी तरह सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरा करते हुए 3 मरतबा तो इसको हम ज़रूर ही धोएंगे ताकि सुन्नत भी पूरी हो जाए और साथ साथ daliya भी साफ़ और शफाफ हो जाए। अब दूसरी दफ़ा भी हमने इसको धो लिया है, बिल्कुल इसी तरह तीसरी दफ़ा भी हम इसको धो लेंगे। तो बस इस daliya के बनाने की एक ख़ास बात यह है कि इसको हम बहुत जल्दी बनाने वाले हैं। बाज़ का daliya देर से बनाने की वजह से कुछ लोग इसको बनाना ही छोड़ देते हैं, तो ऐसा हरगिज़ मत कीजिएगा। इसके फ़वाइद को पेश नज़र रखते हुए इसको हफ़्ते में कम अज़ कम 2 से 3 मरतबा तो ज़रूर ही बना लीजिएगा। बहुत ही इफ़ेक्टिव और बहुत ही मज़ेदार किस्म का होता है। इसको हम जल्दी कैसे बनाएंगे इंशाल्लाह मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी। ये गदला पानी हम फेंक देते हैं और साफ़ और शफाफ daliya हमारे पास मौजूद है। इसको हमने जल्दी कैसे गलाना है उसके लिए आपको इसको भिगो के रखना होगा। तो इस भिगोने के लिए इसके अंदर मैंने 2 कप पानी शामिल कर दिया है और 2 कप ही दूध शामिल कर देंगे। दूध मैंने फुल फैट लिया है और दूध गर्म भी है, यानी कि बॉयल्ड मिल्क यूज़ कर रही हूँ। नीम गर्म दूध यूज़ करेंगे या गर्म दूध यूज़ करेंगे इसके अंदर तो क्या होगा कि daliya जल्दी से फूल जाएगा और जब हम पकाएंगे ना इसको तो फिर ये पकाने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी, जल्दी से पक जाएगा। तो इसको 2 से 3 घंटे के लिए हमने छोड़ देना है ताकि थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए और जब सॉफ्ट होने के बाद इसको पकाएंगे तो बहुत ही जल्दी पक जाएगा। तो चलिए बस तकरीबन 3 घंटे तक इसका वेट कर लेते हैं।
तो ये देखिए वह तकरीबन तीन से साढ़े तीन घंटे गुजर चुके हैं इसको भिगोए हुए और ये काफ़ी हद तक फूल भी चुका है। आप इसकी कंसिस्टेंसी भी चेक कर सकते होंगे। ये देखिए कितना फूल चुका है ये। तो बस अब हमने क्या करना है, इसको फटाफट से पका लेना है। अब पकाते हुए आपको बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो इसके लिए हम एक बर्तन रख देते हैं चूल्हे के ऊपर और इसके अंदर शामिल कर देंगे देसी घी। जी हाँ व्यूअर्स, एक से डेढ़ टेबल स्पून आप इसके अंदर देसी घी शामिल करके इसको पकाएंगे ना तो एक तो टेक्सचर भी बहुत कमाल का आएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, खुशबू कमाल की आएगी और टेस्ट भी इसका बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो इसके साथ ही इसके अंदर शामिल कर देते हैं तीन अदद सब्ज़ इलायची हैं जिनको मैंने हल्का सा कूट लिया है। कूट के डालेंगे तो एक अच्छा सा टेक्सचर आएगा और खुशबू भी अच्छे से निकल आएगी। तो बस इस घी के अंदर हमने इसको तकरीबन तीस सेकंड के लिए करकरा लेना है ताकि एक अच्छा सा फ्लेवर और खुशबू आ जाए घी के अंदर और यही खुशबू और फ्लेवर आ जाएगा इंशाल्लाह daliya के अंदर। तो बस व्यूअर्स, इलायची को हमने थोड़ा सा देसी घी के अंदर फ्राई कर लिया है। अब हमने क्या करना है, ये जो daliya भिगो के रखा था ना तकरीबन तीन से चार घंटे के लिए, इसको इसके अंदर शामिल कर देते हैं। सारा ही daliya हम इसके अंदर शामिल कर देंगे और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे व्यूअर्स daliya हमने मिक्स कर लिया है। फ्लेम हमने यहाँ पे हाई रखा हुआ है, हाई फ्लेम पे हमने इसको पकाना है, लेकिन उससे पहले हम इसके अंदर कुछ पानी शामिल करेंगे। दो कप पानी शामिल करेंगे जिसकी मिकदार है तकरीबन दो सौ पचास एम एल और इसी तरह ही दो कप हम दूध शामिल करेंगे। तो पहले पानी शामिल कर देते हैं इस बर्तन को साफ़ करते हुए ताकि इसके अंदर जो daliya रह गया है ये भी हम मुकम्मल तौर पर यूज़ कर सकें। अब दो कप दूध इसके अंदर शामिल कर देते हैं। तो इस तरह व्यूअर्स तकरीबन हमने डेढ़ से दो लीटर पानी और दूध मिलाकर इसके अंदर शामिल कर दिया है। इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं daliya के अंदर, यानी कि पानी और दूध को daliya के अंदर मिक्स कर लिया। अब फ्लेम हाई करना है और इसको बॉयल कर लेना है। तो ये देखिए बस बॉयल आ चुका है। इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं चम्मच की मदद से और इसको रख देते हैं पकने के लिए। इंशाल्लाह एक बार तीस से पैंतीस मिनट में ये पककर अच्छे तरीके से तैयार हो जाएगा। आपको घंटों नहीं खड़ा होना पड़ेगा चूल्हे के पास। तो बस इसको मिक्स कर लिया है हमने। अब हमने फ्लेम को स्लो कर देना है। कितना स्लो रखना है मैं इंशाल्लाह आपको ज़रूर बताऊंगी। इसको कवर करके कुक कर लेंगे। इतना स्लो रखेंगे कि जिससे ये ओवरफ्लो ना हो जाए, यानी कि उमड़ के बाहर को भी ना आए और नीचे बैठ के ये जल भी ना जाए। तो यहाँ पे वक्त तकरीबन तीस मिनट गुजर चुके हैं। तीस मिनट तक हमने इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे पका लिया है और ये देखिए बस कितना अच्छा सा मैश हो चुका है। हमें घंटों बिल्कुल भी नहीं लगे इसको पकाने के लिए, इसको गलाने के लिए कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगा। और ये देखें अच्छे तरीके से मैश हो चुका है। अब वक्त आया है इसके अंदर चीनी शामिल करने का। दो सौ पचास ग्राम इसके अंदर चीनी शामिल कर देते हैं। ये बिल्कुल परफेक्ट रेशो है। अगर दो सौ पचास ग्राम चीनी शामिल करेंगे तो ना तो ये बहुत ज़्यादा मीठा बनेगा और ना ही बहुत ज़्यादा फीका बनेगा, बिल्कुल परफेक्ट सा दरमियाना सा मीठा बनेगा। लेकिन अगर आपको चीनी कम पसंद है या ज़्यादा पसंद है तो आप अपने टेस्ट के मुताबिक इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उतनी देर तक चम्मच को हिलाएंगे जब तक कि चीनी अच्छे तरीके से मिक्स नहीं हो जाती। चम्मच को चलाते ही रहेंगे। यहाँ पे आपने चम्मच को छोड़ना नहीं है, चलाते रहना है जब तक कि चीनी अच्छे तरीके से daliya के अंदर जज़्ब नहीं हो जाती। तो यहाँ पे देखिए वह चीनी जज़्ब हो चुकी है और चीनी ने अपना पानी भी छोड़ दिया है। इस पानी को भी हमें ड्राई करना है। इंशाल्लाह चार से पाँच मिनट में ही इसका पानी ड्राई हो जाएगा। लो फ्लेम पे हम इसको पकाते जाएंगे और उस वक्त तक पकाएंगे जब तक कि चीनी का पानी अच्छे तरीके से डिज़ोल्व नहीं हो जाता।
तो ये देखिए व्यूअर्स, पानी अच्छे तरीके से खुश्क हो चुका है चीनी का। बस इससे ज़्यादा हम इसको नहीं पकाएंगे। चार से पाँच मिनट तक हमने इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे बिल्कुल अच्छे तरीके से कुक कर लिया है। आप दलिए की कंडीशन भी चेक कर सकते हैं। जब इस कंसिस्टेंसी में आ जाए और बबल्स नज़र आना शुरू हो जाएं तो समझ लीजिए दलिया रेडी हो चुका है। इसको मज़ीद नहीं पकाएंगे, बस इसको अब करेंगे डिश आउट हम। और ये देखिए बस मज़ेदार सा बहुत ही हेल्दी किस्म का और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद दलिया हो चुका है रेडी। नमकीन बनाकर खाएं या मीठा बनाकर खाएं, इंशाल्लाह दोनों ही तरह से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। एक दफ़ा तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद फीडबैक देना मत भूलिएगा। इंशाल्लाह आपको अपने घर वालों को बेहद ये रेसिपी पसंद आएगी। बच्चों को बनाकर खिलाएं, मरीज़ों के लिए बनाएं या ख़ुद के लिए बनाएं, इंशाल्लाह सबको ही सबके लिए बहुत ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है। इसके साथ ही व्यूअर्स इजाज़त चाहती हूँ, फिर हाज़िर होंगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।